साठ साल पहले चीन जब दुनिया के नक्शे पर साम्यवादी जनतंत्र की शक्ल में उभरा था तो तब की महाशक्तियां ये सोच रही थी कि ये मुल्क अपनी भारी भरकम आबादी का पेट कैसे भरेगा। चीन ने दुनिया की सोच बदलने की चुनौती मंजूर की और हर दसवें साल वो दुनिया को दिखाता रहा अपनी शक्ति। साठवें साल में उसे महाशक्ति बनने का तमाशा दिखाना था और इसके लिए नेशनल डे परेड में उसने जमकर अपनी हवाई ताकत की नुमाइश की।
ये ऐलान था एशियाई आसमान की सबसे बड़ी महाशक्ति पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की एयरफोर्स का। चीन जो चाहता था वो उसने दुनिया को दिखा दिया। उसने दिखा दी अपनी वायुसेना की ताकत और the great sky wall of China. चीन के नेशनल डे परेड में एक सौ इक्यावन फाइटर प्लेन की नुमाइश की गई, जिसमें शामिल थे जे टेन और जे इलेवन कैटेगरी के फाइटर प्लेन। इस परेड में बीजिंग के आसमान में गरजते रहे अत्याधुनिक communication airships, unmanned aerial drones, helicopter और airborne early warning and control system. खुद को इकलौती महाशक्ति मानने वाले अमेरिका की पेशानी पर भी बल पड़ गए हैं चीन की ये ताकत देखकर। चीन का दावा है कि वायुसेना की ये सारी ताकत उसने अपने दम पर जुटाई है और वो भी सिर्फ साठ साल में। वरना एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को जब चीन ने पहली बार नेशनल डे मनाया था, तब उसकी वायुसेना के पास नुमाइश के लिए सिर्फ सत्रह लड़ाकू विमान थे, वो भी दुश्मनों से छीने हुए। जानकार मानते हैं कि यह चीन की सरकार की जिद की ताकत है।
मिग इक्कीस का उदाहरण लीजिए, और हमारे बाद उन्होंने लिया, उन्होंने रिवर्स इंजीनियर करके अपना बनाया। हमने अपना क्यों नहीं बनाया? क्योंकि हमारे पास पॉलिसी डिसीजंस ऐसे थे, डॉक्ट्रिन्स ऐसी थी, और रशिया हमारे को कंट्रोल कर रहा था कि तुम अगर अपना बनाओगे तो मैं फलाना फलाना स्पेयर नहीं दूंगा। चाइना ने ये सब तोड़ दिया, उन्होंने रशिया के साथ बेशक उसको नाराज कर दिया, पर अपना बनाए रखा।
अब चीन की हवाई ताकत की नुमाइश का मकसद भी जान लीजिए। चीन ने अपने J ten fighter plane Pakistan को बेचने का फैसला कर लिया है और अब उसे इंतजार है उन देशों का जो अब तक अमेरिका और यूरोप से मजबूरी में डील कर रहे थे। जानकार मानते हैं कि ताकत का ये लाल तमाशा इस बात का संकेत है कि अब इकलौती महाशक्ति के मनमानी के दिन खत्म हो चुके हैं। ताकत के मामले में अमेरिका को टक्कर देने के लिए तैयार हो चुका है चीन। Aaj Tak ब्यूरो।